हेलो स्टूडेंट, स्वागत है नई क्लास के साथ। दोस्तों आज की क्लास में बात करेंगे हम RPF रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इसमें हम बात करने वाले हैं फीमेल कैंडिडेट्स को लेकर। जी हाँ दोस्तों, फीमेल कैंडिडेट्स को लेकर के चयन प्रक्रिया क्या रहने वाली है, Exam Date क्या है, इन सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर आज की वीडियो हम कवर करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बराबर बेल आइकन का निशान मिलेगा उसको प्रेस कर लीजिए, जिससे कि जो भी नोटिफिकेशन हो वो आपको कंटिन्यू मिलता रहेगा, आप किसी भी क्लास से वंचित ना रहें। मान लीजिए अगर आप बॉयज़ हैं, मेल कैंडिडेट्स हैं और आपकी सिस्टर वाइफ अगर RPF रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स की तैयारी कर रही है, उन्होंने अपना फॉर्म फिल किया है, तो उनके लिए क्लास वरदान होने वाली है। आप उनको ये क्लास शेयर कर दीजिए जिससे कि उनका यहाँ पर फ़ायदा हो जाए। ठीक है, तो देखिए किन किन मेन पॉइंट्स पर बात करने वाले हैं आज हम। आज की वीडियो हमारी रहने वाली है RPF constable and SI भर्ती फीमेल कैंडिडेट इंपॉर्टेंट नोटिस। क्या क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स रहने वाले हैं, एज के रहने वाली है, physical, height, exam, crack point, इन सभी टॉपिक्स को आज की वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। देखिए अगर यहाँ हम एज की बात करें तो देखिए जनरल वालों के लिए जो एज थी वो होती है अठारह से बीस साल। ठीक है, देखिए यहाँ पर आपकी कट ऑफ हाई क्यों जाती है इस बात को भी डिस्कस करेंगे। अगर आप दसवीं पास हैं तो आप जनरल कैटेगरी से आते हैं तो अठारह से बीस साल तक आप हैं तो आप अपना फॉर्म यहाँ फिल कर दिया होगा आप सभी स्टूडेंटों ने। ठीक है, ओबीसी के लिए तीन साल का यहाँ पर छूट मिली थी। एससी एसटी की बात करें तो पाँच साल की छूट दी गई थी। एज काउंटिंग की बात करें तो एक सात दो हज़ार चौबीस से आपकी एज काउंट की गई थी, यानी कि एक जुलाई से आपकी एज अठारह साल होनी चाहिए थी, ये काउंट की गई थी। तो इसी के आधार पर आप सभी लोगों ने यहाँ पर फॉर्म फिल किया था। अगर मैं बात करूँ कि आपका जो फीमेल कैंडिडेट का जो कट ऑफ है वो कम क्यों जाता है, देखिए सबसे पहले बात करें हम हाइट की, तो देखिए जो जनरल हैं, ओबीसी हैं और फ्रेंड्स यहाँ पर ईडब्ल्यूएस वाली फीमेल कैंडिडेट्स हैं, उनके लिए हाइट का जो सीन रखा गया है यहाँ पर वो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर रखा गया है। ठीक है, और एससी एसटी की बात करें तो एक सौ बावन सेंटीमीटर हाइट का प्रोसेस रखा गया था। ये आप सभी लोगों ने इसको देखते हुए फॉर्म फिल किया था। तो देखिए ज़्यादातर जो महिला अभ्यर्थी हैं वो इस कारण से हाइट की वजह से ही बाहर हो जाती हैं, क्योंकि इतनी हाइट नहीं हो, हाइट नहीं हो पाती, इस वजह से फॉर्म फिल कम होते हैं, जो फॉर्म है यहाँ पर कम आवेदन हो पाते हैं, जिस कारण से कट ऑफ थोड़ी फीमेल कैंडिडेट्स की कम जाती है। देखिए यहाँ पर आपका जो है फिजिकल होना है, पहले Exam होना है, फिर आपका जो फिजिकल होना है, फिजिकल में आपका लॉन्ग जंप होना है, हाई जंप होना है, ठीक है, फिर आपका मेजरमेंट होना है, वो भी रनिंग का होता है। ठीक है, यहाँ पर आप इतने पॉइंट्स की बात यहाँ पर करिए। तो देखिए फीमेल कैंडिडेट्स के लिए यही अपडेट है कि आपको कनेक्ट रहना है एजुकेशन, पढ़ाई के साथ साथ जो बात करें तो आपको फिजिकल के लिए हमेशा तैयार रहना है। ठीक है, फिजिकल के लिए फिजिकल बहुत टफ रहता है फीमेल कैंडिडेट्स का, ठीक है। अगर आपके पास अभी समय है तो आपको फिजिकल की तैयारी करना पढ़ाई के साथ साथ, नहीं तो फिजिकल बहुत मुश्किल हो जाता है। इन सभी टॉपिक्स को मैंने और विस्तार से बता दिया था कि 2018 में आपकी कट ऑफ कितनी गई थी, 2019 में कट ऑफ कितनी गई थी। इन सभी को जानने के लिए आप नीचे लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप वीडियो को वॉच कर लीजिए, वहाँ से आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे जो भी बचे हैं। और Exam date की बात करें फीमेल कैंडिडेट्स, तो आपका Exam नवंबर से DECEMBER के मध्य होने वाला है RPF एंड कांस्टेबल का, ठीक है। रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स का Exam आपका जो है अक्टूबर से नवंबर या नवंबर DECEMBER में आपका Exam होने वाला है। अभी की ऑफिशियल डेट जारी यहाँ पर नहीं की गई है, तो अभी आंकड़े लगाए जा रहे हैं कि नवंबर से DECEMBER के मध्य आपका Exam करवाया जाएगा, ठीक है। तो ये आज की मेन मेन पॉइंट की बात थी। और बहुत अच्छी जॉब है, अगर आप इसमें सक्सेस हो जाते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पर फ़ायदा होने वाला है। और फीमेल कैंडिडेट के लिए सुनहरा मौका है 2024 का, ठीक है, क्योंकि कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो अभी यूपीपी री Exam देने वाले हैं, तो उन, उनको ही फ़ायदा होने वाला है यहाँ पर RPF Exam में, ठीक है। आपने सभी ने Exam का लेवल देख लिया होगा RPF का, लगातार मॉक टेस्ट लगाते रहिए, जो भी डाउट्स आ रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में बताइए, बहुत जल्द हम आपको पूरी क्लासेस देने वाले हैं। I hope, उम्मीद करता हूँ आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। इसके बाद भी कोई डाउट्स है तो आप मुझे कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो के साथ मुलाकात करेंगे। Thank you for watch, thank you for support.